प्रपन भी है और लिख अधिर है कि आधि बिस्मिल्ला रख्मान रोहिए नामेरिकल नौर 6 एक्जाम का नौरिकल एक्जाम में भी आ चुके है नौरिकल इस नुमेरिकल में वह मंसे कहुआ है के एक डाइवर ने जम लगाई और जाके वह पानी में सीद्ञा है गिर जाता ह तो वो जो diver jump लगाता है उसकी jump लगाने में जो initial velocity का horizontal component है वो कह रहा है initial horizontal velocity तो initial का मतलब है V0, horizontal का मतलब है X वो से हमें दिये 7 meter per second कह रहा है upward velocity component तो initial का upward का मतलब होता है Y component और वो से हमें दिये 3 meter per second कह रहा है find the component of her position and velocity after 1 second कितने time के बाद 1 second के बाद वो कह रहा है कि component बताने है position के भी और velocity के तो मुझे बताईए position के component का मतलब क्या होता है position का तो मतलब होता है कि x की value बताओ और y की value बताओ ये position की value हो गई और जो velocity की component होते हैं वो क्या होते है vx की value होते हैं और vy होते हैं ये चार चीज़े हमने बतानी है, जबकि बुक में जो जवाब है, वो सिर्फ VX और VY के दिये हुए, लेकिन चुक्के question में उसने है, X और Y भी पूछा है, तो उसकी भी हम बात आपसे करेंगे, देखिए हमने कैसे solve करना है, बड़ा असान किसम का question है, मुझे बताइए, कि अगर मुझे X मालूम करना है, तो X का formula क्या है, X equals to V0XT, क्या यही बात नहीं होती है हमारे पास, और अगर यह बात ठीक है, तो V0X क्या होता है, जो भी initial velocity का X component है, वो कभी भी change नहीं होता, तो V0X हमारे पास कितना रहेगा, 7 रहेगा, और time उसने में कितना दिया हुआ है, वन सेकंड दिया हुआ है, तो इसको आप वन पूट कर दिया है, तो इसको आप वन पूट कर दिया है, तो 7 रहेगा, 7 तो 7 मीटर, यह हमारे पास आजाएगा, horizontal component आजाएगा, किसका, position का, अगर आपको vertical component मालूम करना है, तो हम जानते हैं, कि vertical component, यानि Y की value हमारे पास जो formula है, वो है V not Y T minus half G T square, तो V not Y हमारे पास क्या है, उसने velocity का vertical component आज हमें गिवन दिया हुआ है, 3 है, तो इसकी जगावे आप 3 पूट कर दिजे, multiply by time 1 है, और उसके बाद है हमारे पास minus 1 upon 2, फिर G की value है 9.8, और time हमारे पास कितना है, 1 और इसके ओपर आप square अप्लाय कर है, तो Y is equals to, अब ये 3 1 से कितना हो जाएगा, 3 minus 9.8 को 2 से divide कर दिजे, तो ये बन जाता है 4.9 और 1 का square कितना होता है, 1, तो 3 minus 4.9, तो Y जो vertical component है, वो आपके पास कितना हो जाएगा, minus 1.9 meters, ठीक है, मेरे खाल है असान किसम के numerical है, आप से हो जाएगा, अब इसके बाद आप एक बार we lost initial का जो भी X component होता है, वो कभी change नहीं होता है, तो एक बार जो भी initial का X component बनगे, वो कभी change नहीं होगा, तो initial का जो X component है, 7, so the direct answer is 7 meter per second, that's it, okay, अब VY की आपको value मालूम करनी है, तो VY की का भी formula हम जानते हैं, VY is equals to V not Y minus GT, right, तो values को put कर दिजे, V not Y हमरे पस कित तो V not Y की जग में मैंने put किया 3 minus G की value 9.8 और time 1 second में given है, तो यह जगा 3 minus 9.8 को 1 से करें, तो 9.8 तो यह हमारे पस बन जाएगा, minus 6.8 meter per second, this is the value of the velocity, तो यह numerical इस तरीके से solve हो जाएगा,